अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार से Vanilla Cupcakes की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आप लोग एंजॉय कर सकते हैं स्नैक टाइम पे और टी टाइम पे।
रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन करवाने से पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने जो भी मेजरिंग करी है वो मैंने इन कप से करी है, मेजरिंग कप से। और ये आपको ईज़िली हर मार्केट में मिल जाते हैं, Baking शॉप्स में मिल जाएंगे आपको और मॉल्स वगैरह में भी। आप एक दफ़ा ये कप्स ख़रीद लीजिए, आप लोगों की जो भी मेजरमेंट होगी वो बिल्कुल एग्जैक्ट अच्छी होगी। अगर आप लोग अपने अंदाजे से केक वगैरह बनाते हैं, Baking स्पेशली आप लोग अंदाजे से करते हैं, तो फिर आप लोगों की कभी भी अच्छी नहीं होगी। अब अपने कप केक की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके रख देंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स में सबसे पहले मेरे पास है मैदा, और ये मैंने दो कप के करीब लिया है और मैदे को आपने अच्छे से छान लेना है। फिर इसके बाद टू टेबल स्पून के करीब आपने इसके अंदर Baking पाउडर ऐड करना है, और ये भी आपको टेबल स्पून्स वगैरह भी मेजरमेंट्स में मिल जाएंगे। तो मैंने टू टेबल स्पून Baking पाउडर लिया है। अगर आप लोग मेजरमेंट्स के साथ बनाते हैं तो आपकी Baking बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, जो भी आप बेक करेंगे। फिर आपने ये Baking पाउडर ऐड कर देना है और अच्छे से आपने इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है ताकि मैदे के अंदर ये Baking पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए, और इसको आपने मिक्स करके साइड पे रख देना है। अब अपने वेट इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेते हैं। एक बॉल के अंदर मैंने दो अदद अंडे लिए हैं और अंडे आपके रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए, यानी कि अंडे आपके फ्रिज वाले ना हों, रूम टेम्परेचर पर हों। ये वन कप पाउडर शुगर है और ये हमारे घर में आम जो चीनी होती है मैंने उसको ही बारीक पीस लिया है। आप लोगों ने अच्छे से इसका पाउडर बना लेना है, यानी कि चीनी का दाना ना हो। फिर आपने ये चीनी भी इसमें ऐड कर देनी है और ये वन कप पाउडर शुगर है। फिर इसके बाद आपने इसको हैंड विक्स की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है कि ये अच्छे से चीनी इसके अंदर डिज़ोल्व हो जाए, और ये तकरीबन आपने दो से तीन मिनट करना है ताकि अंडों का कलर भी चेंज हो जाए और ये जो मटेरियल है हमारा थोड़ा लाइट फॉर्म में आ जाए। और आपने इसको इतना फेंटना है कि अंडों के अंदर चीनी जो है अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और अंडों का कलर थोड़ा सा लाइट हो जाए। दो से तीन मिनट लगेंगे आपको और अच्छे से ये विस्क हो जाएगा। फिर जब हमारे अंडे और चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएंगे तो आपने इसके अंदर वन कप के करीब ऑयल ऐड करना है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। अब आपने इन तीनों चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो फिर आपने इसके अंदर आधा कप दूध शामिल करना है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। तमाम चीज़ें आपकी रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए, कोई भी चीज़ फ्रिज की ना हो। और आप लोग ये देख लीजिए, मैंने इसके अंदर हैंड बीटर यूज़ नहीं किया है, हैंड विस्क ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हमारी बहुत सी ख़वातीन के पास बीटर नहीं होता। तो आप लोगों ने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। और जिस रेसिपी में बीटर यूज़ होता है तो वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ, वहाँ पे कंपलसरी ही बीटर यूज़ करना होता है, लेकिन इसमें आप लोग आराम से बना सकते हैं। और जब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं तो आपने इसके अंदर मैदा और जो हमने Baking पाउडर मिक्स करके रखा हुआ था वो ऐड करना है और इसको दो हिस्सों में करके आपने ऐड करना है।
ताकि कोई लम्स वगैरह ना पड़े। तो आपने इसको दो हिस्सों में करके ही अच्छे से मिक्स करना है। और आप लोग बच्चों को सारी मेजरमेंट करके दे दीजिए और उनको भी बोलेंगे ना कि ये बना लें तो ये बच्चे भी बना लेंगे, क्योंकि इसको सिर्फ मिक्स ही करना है। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं घर में, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करने हैं। और जब आप लोग इसको मिक्स कर रहे हों तो बाउल की साइड्स पे भी आपने अच्छे से स्क्रैप करना है ताकि कोई भी अगर ड्राई मैदा वगैरह रह गया है तो वो भी इसके अंदर मिक्स हो जाए। अब आप दोबारा से विस्क ही चला सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे स्पैचुला की मदद से ही इसको मिक्स कर रही हूँ। और ये आप लोग देख लीजिए, इसका बैटर ना तो बहुत ज़्यादा थिन है और ना ज़्यादा ये हार्ड है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए। और हमारा बैटर रेडी हो चुका है Cupcakes के लिए। अब मैं यहाँ पे Cupcakes के लिए कपकेक मोल्ड यूज़ कर रही हूँ। आपके पास कपकेक मोल्ड ना हो तो जो सिल्वर के ग्लास वगैरह होते हैं आप लोग उसमें भी बना सकते हैं। फिर मैंने Cupcakes लाइनिंग लगाई हैं और ये आपको हर सुपरमार्केट पे इजीली मिल जाएंगी और मैं मोल्ड को ग्रीस नहीं कर रही। अब मैं बैटर को पोर करूँगी और यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप लिया है और आप लोग कोई भी स्पून वगैरह ले सकते हैं इसको फिल करने के लिए। आपने इसको बिल्कुल मुंह तक नहीं भरना, आप लोगों ने थोड़ा थोड़ा सा इसको छोड़ना है ताकि जब ये बेक हो तो ये अच्छे से ऊपर तक बेक हो जाएंगे। अगर आप इसको ओवर कर देंगे तो ये फिर बाहर को निकल कर आ जाएंगे और वो फिर शेप अच्छा नहीं लगेगा। और जब मैं कपकेक का बैटर रेडी करने लगी थी, जब भी मैंने पतीले को प्री हीट करने के लिए रख दिया था, अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी जिससे पतीला प्री हीट करते हैं तो अभी आप लोग देख लीजिए, ताकि आप लोग भी अगर ओवन में नहीं बना रहे तो पतीले में इसको बना लीजिए। अब मैं इसको रख रही हूँ पतीले में बीस मिनट के लिए और आपके पतीले पे डिपेंड करता है ये पंद्रह मिनट में भी बन सकते हैं और बीस मिनट में भी। फिर मैंने इसको पतीले में रख दिया है। अब इसको आपको दिखाते हैं पंद्रह मिनट बाद और ये आप लोग देख लीजिए, माशाल्लाह माशाल्लाह से कितने ही ज़बरदस्त से हमारे Cupcakes रेडी हुए हैं। और मैंने इसमें वनीला एसेंस यूज़ नहीं किया। अगर आप लोग चाहें तो इसके बैटर में फ्यू ड्रॉप्स वनीला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। और आप लोग एक टूथपिक इंसर्ट करके देख लीजिए, अगर कोई बैटर वगैरह टूथपिक पे लगा नहीं आता तो आपके कपकेक या केक रेडी हो जाता है। और आपने इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है और ठंडा कर कर ही आपने इसको डिमोल्ड करना है। लेकिन मैंने तो गरम गरम ही कर लिया था, गरम गरम से ये टूट सकते हैं तो आप लोगों ने ठंडा ही करना है। लेकिन मैंने तो भाई जल्दी जल्दी से गर्मा गर्म ही इसको उठा लिया है और मुझसे पकड़ा भी नहीं जाता क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे थे। तो ये बहुत ही ईजीली से निकल जाएंगे। बस आपने साइड से इसको नाइफ़ की मदद से पुश करना है और ये बाहर आ जाएंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार से ये रेडी है। अब आपने मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है कि आप लोगों को ये कैसे लगे और अगर कुछ और भी पूछना हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया हो तो जल्दी से कर लीजिए। और मैं इसको ट्राई कर रही हूँ गर्मा गर्म चाय के साथ।
अब आप लोगों ने वीडियो देख ली है, अब आप लोगों ने भी जल्दी से घर में ट्राई करने और मुझे बताना है। आप लोग इसको बना के स्टोर कर लीजिए और जब चाहें, जब आप लोग खाएं, नाश्ते में चाहें इसको खाएं या टी टाइम पे खाएं या बच्चों को लंच में बना कर दें। और ये बहुत ही मज़ेदार हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट से, और कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने ये घर में बनाए।
तो और ये Ganache आप लोग बहुत ही कम टाइम में दो इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं। और ये Ganache बहुत सी ऐसी recipes में यूज़ होती है जिसमें आप लोग बाज़ार से ख़रीदते हैं चॉकलेट सॉस वगैरह, तो आप लोग घर में आसानी से बना सकते हैं। अब मैं आपको इसकी रेसिपी शेयर करूँगी।
Chocolate Ganache के लिए मैं टू इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मैंने सबसे पहले वन कप क्रीम ली है और ये हैवी क्रीम है। आप लोग किसी भी कंपनी की ले सकते हैं, जैसे ऑल पर्स वगैरह या मिल्क पैक की क्रीम ले लीजिए। ये मैंने 200 ml वाला पूरा पैकेट लिया है और ये वैसे मेजरमेंट में पूरा एक कप है। और Ganache बनाने के लिए आप लोग हैवी क्रीम की जगह व्हिपिंग क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। फिर second ingredients dark cooking chocolate ली है मैंने हाफ कप के करीब, और इनको मैंने कट कर लिया है। कट आपने एक जितने ही साइज़ का करना है, अगर आप कुछ छोटे और कुछ बड़े कर देंगे तो कुछ जल्दी मेल्ट हो जाएंगे और कुछ देर से होंगे, तो आपने एक जैसी ही साइज़ को इनको कट करना है। अगर आप लोग छोटा कट करें तो सबको एक जैसा छोटा करें, अगर बड़े रखेंगे तो आप लोगों ने पीसेस बड़े रखने हैं। ये डार्क कंपाउंड कुकिंग चॉकलेट आपको हर मॉल वगैरह में इजीली मिल जाएगी, तो आप लोग इजीली बाय कर सकते हैं इसको। और अगर आप लोग Chocolate Ganache का फ्लेवर चेंज करना चाहें तो आप इसकी जगह डेयरी मिल्क या कोई और चॉकलेट जो आपको पसंद हो वो भी इधर ले सकते हैं। हाफ कप मैंने चॉकलेट ली है। फिर एक बाउल के अंदर मैंने क्रीम ऐड करी है और क्रीम आपने वन कप लेनी है, इसका रेशो याद रखिएगा, क्रीम वन कप और हाफ कप चॉकलेट। अब Chocolate Ganache की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और एक सॉस पैन में मैंने हस्ब ज़रूरत पानी ऐड किया है। पानी आप लोग कम ज़्यादा कर लीजिए और पानी को आपने गर्म कर लेना है कि इसके अंदर एक अच्छा सा बॉयल आ जाए। और ये वीडियो मैं बिगनर्स के लिए बना रही हूँ जो Baking बिल्कुल स्टार्ट करते हैं, जिनको थोड़ी बहुत चीज़ों का पता नहीं होता, तो ये मैं उन लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ। हमने बेसिकली चॉकलेट और क्रीम को मेल्ट करना है और इस तरीके से मेल्ट करने को कहते हैं डबल बॉयलर मेथड। जब पानी के अंदर अच्छे से बॉयल आ जाएगा तो हमने ये वाला जो बॉल जिसमें चॉकलेट और हमने क्रीम ऐड करी थी वो हमने इसके ऊपर रख देना है। जब आपने बाउल इसके ऊपर रखना है तो चूल्हे की जो आंच है वो आपने बिल्कुल दम वाली कर देनी है, बिल्कुल स्टोव को हम बंद नहीं करेंगे। और आपने इस तरीके से देख लीजिए नीचे पानी बॉयल भी हो रहा है और ऊपर हमने ये बाउल रख दिया है। और ये रखने के बाद आपने तीन से चार मिनट इसको ऐसे ही छोड़ देना है ताकि हीट की वजह से हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट होने लग जाएगी खुद ही। तीन से चार मिनट बाद ही आपने अच्छे से इसको मिक्स करना है। चॉकलेट हमारी अच्छे से थोड़ी थोड़ी सी मेल्ट होने लग जाएगी नीचे से जब उसको हीट मिलेगी। और ये आप लोग देख लीजिए कि ये बाउल जो है बिल्कुल गर्म भी नहीं है, क्योंकि मैं इसको आराम से पकड़ रही हूँ और पकड़ के आराम से इसको मिक्स कर रही हूँ। तो आप लोग ये देख लीजिए और नीचे से पानी जो है हमारा वो अच्छे से बॉयल भी हो रहा है, बिल्कुल स्लो आंच पर है।
बस आपने इसको मिक्स कर लेना है और शुरू में ये लाइट लाइट कलर की बनेगी, जैसे ही हमारी चॉकलेट अच्छे से सारी डिज़ोल्व हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे डार्क चॉकलेट ली थी, तो ये बिल्कुल डार्क Ganache हमारी रेडी हो जाएगी। अगर आप मिल्क चॉकलेट लेते हैं तो ये मिल्की मिल्की कलर की ही बनेगी, जैसे अब ये लाइट कलर है वैसे ही आपकी Ganache का कलर होगा। तो जैसे ही अच्छे तरीके से सारी चॉकलेट इसके अंदर डिज़ोल्व हो जाएगी, अच्छे से वो हीट मिलेगी उसको प्रॉपर, तो ये देख लीजिए इस तरीके से हमारी Ganache रेडी हो जाएगी। और जिनके पास माइक्रोवेव अवन नहीं होता वो इस तरीके से डबल बॉयलर के मेथड से चॉकलेट को भी मेल्ट कर सकते हैं और Ganache भी रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी Ganache रेडी हो चुकी है और इसकी कंसिस्टेंसी आप लोग देख लीजिए किस तरीके से ये लिक्विडी फॉर्म में है। और अगर आप लोग इसको थोड़ी देर के लिए बाहर ही छोड़ देंगे रूम टेम्परेचर पे एक घंटे के लिए, तो इसके अंदर थोड़ा सा वॉल्यूम आ जाएगा। Chocolate Ganache को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। इस वाली Ganache से मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि हम लोग Cupcakes वगैरह और डोनट्स वगैरह को किस तरीके से डिप कर सकते हैं और केक के डिपिंग में भी यूज़ कर सकते हैं और टी टाइम पे भी आप लोग इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो आप लोग ये देख लीजिए मैंने किस तरीके से डिप किया है और बहुत ही मज़ेदार से ये लग रहे हैं। बच्चों बड़ों सबके ही फेवरेट होते हैं, चाहे Chocolate Cupcakes हों या फिर टी टाइम पे आप लोग एंजॉय करें। Chocolate Ganache हमारी बहुत ही मज़ेदार बनी है, आप लोग इसको ब्राउनी के ऊपर भी इंजॉय कर सकते हैं। और इंशाल्लाह मैं आगे आने वाली recipes में भी बताऊंगी कि कहाँ कहाँ पे हम लोग Chocolate Ganache की रेसिपी को यूज़ कर रहे हैं। और इस तरीके की मज़ेदार recipes अगर और सीखनी है तो जल्दी से चैनल को Subscribe करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक करें और कमेंट्स में आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि आप लोगों को और कौन सी रेसिपी सीखनी है मुझसे। अब मैं आप लोगों को वो Ganache दिखा देती हूँ जो मैंने साइड पे रख दी थी और इसको तकरीबन एक से डेढ़ घंटा हो गया है और इसके अंदर आप लोग देख लीजिए कितना अच्छा सा वॉल्यूम आ गया है। और ये Ganache बना के आप लोग वन मंथ के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। किसी भी एयर टाइट बॉक्स के अंदर इसको डाल लीजिए और अच्छे से इसको पैक कर दीजिए ताकि कोई भी इसके अंदर एयर वगैरह ना जाए और आप इसको आराम से एक महीने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपने इसको फ्रिज में ही रखना है और जब यूज़ करना हो तो इसको आपने थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पे छोड़ दिएगा और ये खुद ही अच्छे से हमारी सेट हो जाएगी Ganache. और आप लोग ये देख सकते हैं कितनी मज़ेदार सी ये लग रही है। वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।